Hello, good morning students, class 8th SST. As you know very well, in SST we are describing chapter number 4 in geography. Chapter number 4 is natural vegetation and wildlife. प्राकृतिक वनस्पति और हमारा वन्य जीव, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। वेजिटेशन क्या होती है, टाइप्स ऑफ वेजिटेशन में हमने भी डिस्कस किया था, और इसके बाद टाइप्स ऑफ जो फॉरेस्ट से उसको भी हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हमको डिस्कस करना है tropical glass grasslands. Tropical grassland के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे पिक्चर्स में आप देख रहे हैं, this is the picture of your tropical grassland. यहाँ से आप स्टडी कर सकते हैं, पिक्चर को ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसमें है they are located in the tropical latitude. जो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड होते हैं वो हमारे ट्रॉपिकल लैटिट्यूड में पाए जाते हैं। In the trade wind belt known by different names such as campos in Brazil. जो ट्रेड विंड होती हैं वो अलग-अलग देशों में अलग-अलग नामों से भी जानी जाती हैं। जैसे ब्राज़ील में उसको कंपोज कहते हैं, Llanos in Venezuela and savanna in Africa. जो हमारी ग्रासलैंड्स हैं उनके यहाँ पर कंपास में कंपोज, जैसे ब्राज़ील में इसको कंपोज के नाम से जानते हैं, लैनोज वेनेजुएला में और शवाना अफ्रीका में। These occurs on either side of the equator. ये इक्वेटर के दोनों साइड पाए जाते हैं and extend up to the tropics, और ट्रॉपिक्स तक बढ़ते जाते हैं। The grassland found in this region are tall. इस एरिए में जो ग्रासलैंड पाई जाती है, मीन्स जो घास पाई जाती है वो बहुत लंबी होती है, अबाउट 2 मीटर्स, यानी 2 मीटर लंबी तक, यानी आदमी उसमें आसानी से छिप सकता है। इतनी ऊंची होती है कि आदमी से ऊंची होती है। विद लॉन्ग ब्लेड्स, और जो घास होती है वो लंबी, उसकी जो लीव्स होती हैं वो लंबी लंबी ब्लेड जैसी होती हैं। Some scattered deciduous trees like baobabs and wattles are also found here. Some scattered deciduous, दूर दूर पर डिसीडियस ट्रीज पाए जाते हैं, उनमें से बाओबाब और वैटल्स हैं। Zebra, wild beast, elephants, leopard, cheetah, hyena and deer are common by found animals of this region. इस क्षेत्र पर जो सामान्य रूप से पाए जाने वाले जंतु हैं उनमें से आपका जेब्रा है, वाइल्ड बीस्ट है, एलिफेंट्स है, लीपर्ड है, चीता है, हाइना है और डियर है। टेम्परेट ग्रासलैंड्स, अभी उसके ऊपर हमने स्टडी किया ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, और इसके बाद है टेम्परेट ग्लास ग्रासलैंड। जो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड और टेम्परेट ग्रासलैंड में क्या डिफरेंस है ये भी आप देख सकते हैं। पिक्चर्स के माध्यम भी से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। जो फर्स्ट पिक्चर्स ये बनी थी ये आपकी टेम्परेट ग्रासलैंड की थी, ये ट्रॉपिकल ग्रासलैंड की पिक्चर है आपकी। This is your tropical grassland and this picture belong to temperate grassland. अब टेम्परेट ग्रासलैंड और ट्रॉपिकल ग्रासलैंड में डिफरेंसेस क्या होते हैं, तो they are located in the temperate regions. सीधी सी बात है, वो ट्रॉपिकल थे तो ट्रॉपिकल लैटिट्यूड में पाए जाते थे, ये टेम्परेट हैं तो टेम्परेट क्षेत्र में पाए जाएँगे। Regions in the belt of the westerlies such as the pampas in South America. South America का जो पंपास है इसका एग्जाम्पल्स है। प्रेरीज इन नॉर्थ अमेरिका का जो प्रेरीज ग्रासलैंड है, and velds in South Africa, steppes in Europe and Asia, and dune in Australia. The grass, uh, grasses of this region are short and nutritious. यहाँ की जो ग्रास होती है वो छोटी होती है और जो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड की ग्रास थी वो लंबी होती है, वो लगभग टू मीटर तक होती है और उसकी जो ब्लेड्स होती हैं वो शार्प ब्लेड्स होती हैं। इसके बाद है देयर आर ट्रीज। अब जो टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं उसमें जो ट्रीज पाए जाते हैं वो होते हैं आपके plain and rainfall is very less. यहाँ पर क्या होता है, ट्री लेस होता है, ये ये ग्रासलैंड ट्री लेस होता है। रीजन क्या होता है यहाँ पर कि वेरी लेस, जो रेनफॉल होती है बहुत कम होती है। With common animals wild buffaloes, bison and antelopes, ये यहाँ के मेन एनिमल्स हैं। Desert and tundra vegetation. Desert are found in the subtropicals and the temperate regions between 20 से 45 डिग्री तक, north and south of the equator. Equator के नॉर्थ और साउथ में दोनों में 20 डिग्री से 45 डिग्री के बीच में ये पाए जाते हैं। The subtropical deserts are the characterized by the scanty rainfall of less than 75 millimetre. जो सब सब ट्रॉपिकल डेजर्ट्स होता है उसकी जो विशेषता होती है वो scanty rainfall of less than, जहाँ पर 75 मिलीमीटर से कम बारिश होती है वो एरिया सब ट्रॉपिकल डेजर्ट में आता है। As such they have arid type of vegetation, और यहाँ की जो वेजिटेशन होती है वो एरिड टाइप होती है। Tropical deserts are located on the western margins of the Continents characterized by dry trade winds blowing over the area. यहाँ पर सूखी हवाएँ चलती हैं इस एरिया के ऊपर से। Mostly vegetation like shrubs and thorny bushes. यहाँ की जो वेजिटेशन होती है, वनस्पति होती है, वो श्रब्स के से रूप में पाई जाती है और बुशेस झाड़ियों के रूप में पाई जाती है। They have long roots to draw water. अब इनकी, अब जब बारिश कम होगी तो सीधी सी बात है पौधों को पानी चाहिए, पौधों को पानी मिलता नहीं है तो वो स्ट्रगल, उनकी जो रूट्स होती हैं स्ट्रगल करते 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 बहुत गहराई तक चली जाती हैं। तो यहाँ की जो रूट्स होती हैं वो बहुत लंबी होती हैं वाटर को ड्रॉ करने के लिए एंड न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्वों और पानी को ऑब्जर्व करने के लिए जड़ें गहराई तक जाती हैं। Thorns prevent evaporation and act as the protections against being eaten by animals. अब यहाँ के जो प्लांट्स होते हैं वो थॉर्न्स होते हैं, मतलब कटीले होते हैं, जिनकी वजह से जो वाष्पोत्सर्जन जिसको कहते हैं हम एवापोरेशन, वाष्पोत्सर्जन मीन्स पानी का भाप बन करके उड़ना। देखा होगा जो लीव्स होती है वो भी पानी को वाष्पोत्सर्जन करती है। तो काट कटीली होने की वजह से पानी पत्तियों के माध्यम से कम उड़ता है और एक्ट प्रोटेक्शन, और जो कांटे होते हैं वो एनिमल्स से प्रोटेक्शन भी करते हैं। एनिमल्स इनकी पत्तियों को खा नहीं पाते, इसलिए ये बच भी जाते हैं। The polar regions are sometimes called cold deserts. अब जो पोलर रीजन्स है इसको कभी-कभी कोल्ड डेजर्ट भी कहा जाता है। The growth of vegetation in this region is very limited. अब वनस्पति, यहाँ की जो वनस्पति का जो उद्गम है वो बहुत लिमिटेड है। Region due to freezing temperature, क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर इतना ठंडा होता है जिसकी वजह से यहाँ पर वेजिटेशन नहीं हो पाती है। एंड थिक स्नो कवर, और बर्फ़ की मोटी सी लेयर पड़ी ही रहती है। On mosses, lichens and very small shrubs are grown in the coastal edge. जो कोस्टल एज जो किनारे, पानी का किनारा किनारा है, वहाँ पर कुछ वेजिटेशन पाई जाती है। उनमें से आपका मॉसेस दिया है, लिचन्स दिया है और बहुत कम मात्रा में श्रब्स भी पाए जाते हैं। मोस्टली ड्यूरिंग शॉर्ट समर, और ये उस समय पर होते हैं जब शॉर्ट समर यानी गर्मी का मौसम बहुत कम समय के लिए आता है। Causes of the depletion of the vegetation and wild life, किस तरीके से वाइल्ड लाइफ का डिप्लीशन हुआ, वेजिटेशन का डिप्लीशन हुआ, इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।